कि आई आज गिव अवे से बताते हैं इसके पहले हम कल गेट आन तक पढ़ा चुके थे आप लोगों को वो वीडियो नहीं देखे हो तो आप देख लिए प्लेलिस्ट में जाएं भी फरस्टियर के यह सर्च कर लिए तो आपको मिल जाएगा देखिए आज का पहला सब्द है ना ठीव आवर है परिछ्षा में आपको कहे ओल इसका मेरे पूछ पूछ एगा बीए में इंटर में वाकिता था यहां मेनिंग पूछेगा था आफ इसको मीनिंग मैं बता दे रहा हूं कि men चिक है मनले मानल इसका मीनिंग है क्या थोड़के साथ उसको बता दे रहा हूं बाकि आप जिसका कम क्लियर हो पाए संटेंस भी पढ़ सकते हो और संटेंस आपको मिल जाएंगे आगे चलिए देखते हैं यह आपने आप बेज़ों से कुछ बना सकते हैं अपने इसाथ से एक वाक्ट के अपने दिमाग से देखिए गिब अवे माने क्या होता है डिस्ट्रीव्यूट आपको ऐसे याद करना गिब अवे मींस क्या होगा डिस्ट्रीव्यूट डिस्ट्रीव्यूट माने होता बांटना क्लियर तो अब देखें याद करने की ट्रिक क्या होगा गिब माने क्या होता है देना पहले तो देना ही अ दूसरों को दे दे रहे हो कोई चीज तो इसको क्या कर रहे हो बाट दे रहे हो क्लियर बाट दे रहे हो अब इस तरह से आप इसको समझ सकते हो क्लियर अगर भूले तो से ड्टेंस में उसका कर लो बस तब चांस कम रहेगा महीं ठीक है तो गिल्ए माने क्या होता सरेंडर या या इंडर म le na क्लियर हधिया डालनावी बोता स्वेंडर मकर दे ना यूइपी आप को कि यूप बच्चक किसी चीज की जीद अगर पकड़ लिया इस तरह से हार मनना बच्चक कोई समान लेने की क्या कर लिया जीद कर ले कि मुझे ये चाकलेट चाहिए कुछ भी चाहिए तो मा उसकी जीद के आगे क्या करेंगी हार मालना की चलो ठेक है तुमको मिली ही जाएगा जब तक नहीं दे देंगी तब तक वो रोता ही रहेगा इस तरह से क्या कर लिए माने बच्चे के प्रतिक्या की सरंडर किया ये मतलब जुक गई जुकने वाली नहीं थी पहले के थे नहीं मिलेगा लेकिन बाद में जुक गई जब बच्चा जादा रोने लेगा इस तरह से मतलब ह मा है बच्च एक हां ला कि वह दे दू है नहीं दे रहे थी तो बाद में बहुत ज्यादा दिबादका रोने चिलाने लगा तो उसके सैन में हार माल लिए ठीक है मैं तुमसे हार गई हो चलो मैं तुमको ला करने भी दे रही है है आप स्मागेगे तो तो एंड कर दी बच्चे के सामने ठीक है इन इन मने ma PhD मांग में व्यांड में आимиड़को अपसे दिदेगी उसको शॉचरों भाहर भी सभी लोगों को जानकारी दे दिया गया तो क्या है बाहर देना मतलब कोई छीद बता दिया जाता है तो सटी़ जले जाता ना कि अब देखिए आगे क्या इंड और गी वाने हैंड में जिस चार्ज किसी आद्मी स्हाइल घंड में मुझा आपको चीज़ा में सॉंप दिया गया है प्लेयर आपके हाथ के ओवर मने उपर रख दिया गया चाभी को यानि कि सॉप दिया गया गिप माने देना ओपर से दे दिया गया आपको लोग तो सॉप यह तो हैंड ओबर उसको करते हैंड ओबर भी फ्रेजल बरग है सॉपना पर साइन मने सॉपना होता है देखिए यहां आफिज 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 टूए न्यू माइन वह आफिज का चार्ज जो है मतलब जिम्मेदारी एक नए आदमे को क्या किया है सौप दिये हैं हाथ एक फ्रेदल पर जहां छूट गई है गिवाउट दूसे दो है तो इसको भी हम देख लेते हैं वापस कि अट कि इवाट माने होता है becoming exhausted हिजेश्ट होते है कि अखांद हो जाणा उल्याट होचान जाना एक ह। हो जाना ठीक तो वाग की देख लिए the supply of coal is giving out कोल माने कोला की supply giving out माने क्या होती है समाथ हो गई है supply ठकती थोड़ी खतम होती है clear तो अबीकमिंग जास्टर माने खतम हो जाना जैसे मतलब थकना वे इसे इस टूप बना लें जैसे आप कोई काम कर रहें एक तम करते करते ठख गए एनर्जी ही नहीं रहा गई एक गिव आउट तो गिव आउट को मतलब एनाउंस या बीकमिंग जास्टर दोनों आप याद कर लो बस बात करें कि मतलब आउट माने बाहर गिव माने देना अपनी एनर्जी को आप बाहर पूरा दे दियो कहाने मलब कि पूरी इनर्जी क्या हो गए खतम हो गई कोई सप्लाई किसी चीज़ की करने बाहर उसको बाहर दे दियो सबको तो आप पर आपके पास रही नहीं गया समाने इस तरव च्श्टर से हो गया खतम हो गया ग्लियर को भाहिम माने क्या होता है तो हैंड अगी और माने हैंड सबय दो थाल भर किसी को सब देना किसी के हात में देना गो वाई मैंने क्या होता है जैज समूल खृम माने का मनना छलने किसी के अंसार आप छहर तो जैज फ्राम जो इसका सिरानेश होजाएगा क्लिए अगेर एक मतलब क्या होता है निर्ड़े करना किसी चीज से आप निर्ड़े कर लो यह शीज ऐसा है यानि कि उसको आप क्या कर रहे हों मान ले रहे हो ठीक इसमें देखिया इट इन नाट वाइस टू गोवाई अपिर citizen Listh तो याद करने के ट्रह्लिक कि सब्सक्राइब गमने जाने जब्सक्राइब किरण मने द्वारत याद किसी के द्वारण आप जा रहे हो मतलब क्या यह उसको मानने जा तो उसको fix है तो गओन और अब अप को ठीक है और ऑफ इसका क्या मतलब होता है कर दोनों एक ही है go down or up तो go down को मतलब क्या होता है decrease go down or up माने क्या होता है decrease or increase in price मूल को बढ़ाना या घटाना decrease माने क्या होता है बढ़ना increase माने घटना clear देखो अब याद कैसी क्या अब इसमें एक ही आ सकता go down आए जाएगा तो decrease in price होगा तब उसकी हिंग उसका सिनाने ठीक ना और गो आप आएगा तो increase in price बात समझ रहे हो ना दोनों में की आएगा याद करने की क्या लाजिक क्या है गो माने जाना डाउन माने नीचे अगर किसी चीज का दाम जो है नीचे जा रहा है तो जहांने डिक्रीज हो रहा है घट रहा जिसे पेट्रोल का दाम डिक्रीज हुआ था अब तक घटा था अब इस समय क्या है आप अप माने ऊपर जा रहा है मतलब जैसे 74 रूपए से 50 रूपए 80 रूपए 90 रूपए तक चला गया है संख्या बाढ़ गया है तो मतलब बढ़ गया है इस तरह से गर डाउन अर अप माने डिक्रीज रार इंक्रीज इन प्राइस मुल में घटोतरी या बढ़ोतरी समझ गया ना आड़ से कनक्ट करके इसको समझे क्यों इसका मेंशका मेनर्प यह होता नए तो आप समझ नहीं बहुत ज्यादा भूलता है ठीक चली आगे गो फार माने क्या होता है सेल बेचना क्लियर अब गो फार बेचना याद कैसे होगा देखिए एक यंपल पढ़ लो दिश पेंस और गोइंग फार और यह 10 रूपीच यह कलम 20 रूपय प्रत्यक के हिसाब से बेची रहे हैं गो फा पार भानेके लिए 20 रूपय के लिए जा रहे ह Näए मतलब क्या जैसे कोई कलम है बेची जा रहे है तो बीस रूपय के लिए कल्म जा रहे आगे चलते हैं अगला फ्रेजल वर्व हमारा गो इन फार गो इन फार माने होता है कंपीट कंपीट माने होता हिस्सा लेना या प्रतियोगत्या करना भी होता है प्रतियोगत्या करना या हिस्सा लेना अब इसमें क्या है कि जैसे ग्याम पल देख सकते हैं मिस्टर कालिदास कालिदास ने वेंट इन फार गो का सेकेंड फार्म क्या वेंट टेंस के साफ से चाहिए जो फार्म आ सकता है प्रतियोगत्या करने की ट्रिक क्या है इन माने अंदर फार माने के लिए मतलब आई उस एक्जाम के अंदर वह आई इस इक्जाम को पास करने के लिए गये थे हैं एक्जाम के लिए इन Valentine में गये थे Photoshop वो हिस्सा लेने गए थे, competition में गए थे, अप समझ गए नहीं, बस, इन्वाने अंदर, किस चीज के अंदर ही आत्मी हिस्सा लेगा, competition वगएरा है, कोई परिच्छा वगएरा पास करना, अब देखे, go in far का एक और मतलब meaning है, दो meaning है, कुछ, ऐसी phrasal vervance दिखा, एक से ज़् object, अपने एक उद्देश के रूप में लेना, object माने उद्देश भी होता है, clear, आप देखे, I go in far Hindi, I the medium of instruction, instruction माने सुझाओ, मैं सुझाओ के माध्यम, या सिच्छा भी होता है, instruction माने सिच्छा, के रूप में Hindi को लिया था, Hindi को अपना उद्देश बनाया था, clear, अपने उद्देश के रूप में लेना, तो वही चीज है, अगर आप जा उद्देश के लिए उसके अंदर में जा रहे हो, तो आप उद्देश ही तो बनाया हो, तभी तो जा रहे हो, कॉपिटिशन दे जा रहे हो, कमपीट करने है, clear, लेने, hold back माने क्या होता अगला, keep secret, hold back माने होता गुप्त रखना, secret माने रहास, keep माने रखना, रहास या गुप्त, secret बात है, गुप्त बात है, रहास रखना या गुप्त रखना, clear, या रोकना, जिसे कोई बात अपने अंदर आप गुप्त रूप में रखे हो या रोकना, उसको कहते है, hold back, आप देखे, याद करने की trick क्या है, कि इसमें hold माने क्या होता, पकड़ना, back माने पीछे, कोई भी चीज हो है, आप उसको अपने पीछे पकड़े हो, clear, कोई भी समान है, उसको आप अपने पीछे ऐसे, पकड़े हो, तो पीछे पकड़े हो, तो जानने या गुप्त रखे होना होल्ड गुड माने लाइग आपलाई के लिए आपलाई कर रहे हैं अब देखिए याद कैसे होगा होना होता होना भी होता है अब पकड़ना भी होता है अच्छे ढंस अगर किसी चीज़ पर पकड है याणि कि वह नियम लागू है किसे नियम पर पकड है अच्छे से यानि वह नियम लागू है एक होल्डवीन माने क्या होता है टू रेस्टैंड और कीपamento होल्ड इन माने होता है काबू रखना इसका हिंदी यार्थ क्या होता है काबू रखना जानते रहो बसे हिंदी आपके पेपर में नहीं आगा लिखने के लिए अपने जानकारी के लिए होल्ड इन माने होता है काबू रखना मतलब क्या होता है रेस्ट्रेंट रेस्ट्रेंट किसी को नियंतर में रखना यानि इस पर आपना काबू रखना Anoop अपने काबू में उसको रखना कीप इन चेक चेक माने क्या होता है रोक किसी को रोक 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 रोकने में रखना मनला रोक के रखना कीप इन चेक काने मनला उस पर काबू रखना तो टू रेस्ट्रेंड आर कीप इन चेक माने काबू रखना या नियंतर में रखना रोक के होल्ड ओहर होल्ड ओवर माने क्या होता है पोस्ट पॉन है क्लियर याद कैसे होगा पोस्ट पॉन पोस्ट पॉन का मतलब क्या होता है आज का काम कल को टालना तुछ को कहते हैं पोस्ट पॉन अब hold मुनंत हैं आप यह यहाद किस्की ट्रिक क्या होगी आप चाको को ले लीए आप Chicago को उपर होल्ड यानि पकड़ ऊपर पकड़े हो ऐसे लड़का का रात दे दो मचे केक को काट दू लेट हो रहा है आप पकड़े हो यानि आप क्या कर रहे हो पोस्ट पोन यानि उसको टाल रहे हो समय को क्या कर रहे हो आप टाल रहे हो देर कर रहे हो अब समझे ना इस तरह सार कर रहे हो वह समय काटने का काम क्या कर रहे हो ठाल रहे हो देर कर रहे हो ठीक है अगला ला है hold on wants own माने not give hold months on मतलब क्या not give not give माने रास्ता ना देना hold one son ठीक है अपने सहार बसे ओल्ड वाने पकड़ अपने आ साफ से one food sold my Bukkaड़े हो किसी को जानी उसको रास्ता नहीं दे रहो को याना चाहता है पर रास्ता मुछ उसको पकड़े हो रास्ता नहीं दे रहो पीछे भी से related app को आता मतलब एक आया था clear रास्ता ना देना not give बब रहे तो उसमें वह आपको इसी ट्रिखम बताय थे ठीक, बीर अप था, clear, लखसान कर रहे थो उपर से ही, जो भी प्रहार पढ़ रहा था, लेकिं दास्ता नहीं दे रहे थे, चलिए आलिए, याद हो गया, आगे, कीप बैक मने क्या होता है, फैए, कांसिल, कांसिल मने क्या होता है, छिपाना, बस इसमें भी वैट प्रीक आपना आलो, कीप मने रखना, बैक मने, पीछे, जैसे होल्ड बैक नहीं था, कीप बैक, दोने writes पिछे रखे हो कोई चीज अपने पीछे रखे हो आगे नहीं रखे उन् continuously आक इहां एड़ी थो nogle गहुंद आई कुछ लोग को आट है कोई आता तो उसको ठीछ है सोचे कहीज न पर औ। है तो कि बेड है कंसिई इसका एक सिर्ण आनक से हाइड हाइड मैंने विछि भी क SG क्लेर उतना समंग लें ना या कांसिल अगला Jakky keyword के upfront मैंने क्या होता है।šक तू면 अभिए देख़ें इसमें किसका में डाक्या कीप मैंने रखना अप। cima मने 12 आप 10 में यह तो प्रहेज करना तो आप 15 आप Center सेखरने के लिए जी करना आप देखे बतारें की पानिय रखना फ्राम मनेस सें फ्राम अलगाओं को प्रिकटकरता है किसी चीद से या नहीं आपको अलग रखे हो यानि उसी ते जिस्वाण कर रहे गर्या हो जिसे शराभ पीने माने होता है, Maintain, अच्छा स्वास्थ रखना मतलब क्या? Maintain, अभी इसमें यादिकरने, क्या जरूद है? Keep माने रखना, Good Health, अच्छा स्वास्थ, अगर अच्छा स्वास्थ आप अपना रखे हो, तो यानि, कि अपना स्वास्थ क्या कि ओ? हो Maintain की हो खाफली की करणे अपने आपको अपने बहुत मेंटें प्रम यह मतलब वह अतना अपना स्वास्थ अच्छा रखेंशा है अब समधितंब आख समाझया न बनूसद मौने की होता है तो रीमेन इन गूड टेर्म समीर्पर समयोन होगा यहां तो सथ uh इसका मेरा अगर किसी के साथ में अपने अपको रखे हो तो उसके साथ अच्छी सर्त मेरा रहे हो इसा zoals bone 我要 term student Surms सात्व होता है अब इस से साथ नित्फाइब के अपने आपको अपना को रखो कि जब इसके साथ आपके सथ अपने आपको रख आपके अच्छी सर्त रहेगी तभी तो ना गरबत सर्त रहे पर हमें करो कि चलिए आगे ले इसाइड आर ले अवे दोनों का मतलब एक ही है पुट अवे ले इसाइड या ले अवे माने होता है पुट अवे पुट अवे माने क्या होता रखना या बचाना रखना या बचाना समझे एक नहीं है तो hak Sut H एक and आप देखे याद करने की टीरा le manay knya रख न होटा में करता है ले इसे साइड CAN एक तरफ ए साइड माने एक तरफ एय साइड अगर एक तरफ हाप रख रहे हो तो जानग ही बचा रहे हो खुता वह बचाब व। से आप से रखना कि बचाओ आप बचा के रखना क्लियर आप चाले अवे मने भी रखना अवे मने दूर दूर रख रहे हो तो क्या कर रहे हो तब भी आप बचा रहे हो क्लियर लेमिस देखिए लेटना भी होता है लेमिस रखना भी होता है लेका सेकंड फार्म लेड होता है रख दिया क्लियर लाइय माने लेटना होता है तो लाई से ले होगा से कर्फार् tamb लेकिन ले यल इवाई फिर्स्टाप रह Џ तब ले विस्फर्म होता है क्लियर सेकर्ण फो मुष्का लेड होता है ल بचाना कैसे सबसे थीक है अब देखिये इसको बचाना होता, बचाना कैसे होगा इसको समझो, बचाना या बचा कर रखना, तो ले माल रखना इस साइड मने एक तरफ, जैसे माल भी सुनो, अगर आप मतलब की पैसा कमा रहे हैं, कोई आदमी, या आप ही कमा रहे हो, दुकान, दुकान दारी की यह हैं, पैसा कमा रह जमाँ बétait याए कि एक टरफ रहा है तौ क्या हो गया बचा लोगाने में से जम करने लगता है फिर दरुपए और देना तो क्या होता है तो वो एक निकाल दे रहे हैं ले इसाइट एक तरफ रख दे रहे हैं तो वो क्या कर रहे हैं बचा ही तो रहे हैं अब यहां नीचे दो ले बाई है ले अवे ले माने रखना अवे माने दूर मला अपने से थोड़ा दूर रख दे रहे हैं कहीं जमा कर दे रहे हैं या ले इ मतलब क्या है आप कर आगला है धिकले ले भाइ ले बाइस मितला कि रखना जैसे के तело Risk मतलब बचा कर रखना या अरतचित होना ai आ अन च्छित रखना मैं या बचा कर डखना np mening Boufford कि फ्रीजग के द्वारा ही हाप ले मनें रख रहे हो मैं भाल आ ऐसा दुकान है बिजनिस के द्वारा रख रहे हो तो जान लिए लुशा कर रहे हो न भशा जाओ जाम यह भाई माने पास भी होता है कि किसी के पास रख nowhere रिजकर करके रहे हो डेल और तो द्वारा है बचा कर डखना इसे कि सीट इसे कि द्वारा इसे ऐसे कि कोई सीट पैसे लाइखा Vaid तो जान यह रिजढ़ होगया है अच्सायह चाने क्या होता है सरेंडर लैळाउन माने होता है सरेंडर मानेале आत्म समरपड़ कर देना अपने किसी के हवाले कर दें तो याद करने की ट्रिकिश्य क्या होगी दहुँए ले मिस होता रखना भी बताए आपको उसी से सब कम निजे पहले एक वह बार बर्व का आर्थ जानलो बस उसके बाद जो pre-position उसके साथ लगा उसका connection क्या है उससे समझ लो आपका कम असान हो जाएगा ले मिस रखना डाउन माने नीचे आप जो है picture देख देखते हवाले कर दिए surrender कर दिए आप समागे नहीं जब पुलिस आता है तो वो काता है कि अपने हथियार नीचे कर तो नहीं तो मार नहीं तो सब नीचे कर दिए तो यानने उसके सामने क्या करते है surrender कर दिए अराम से याद हो गया ना lay down नीचे रखना क्या रखे नीचे हथियार को नीचे रखा कोई आदमी किसी के काने पर तो जान जी वो उसके सामने अपने आपको क्या किया surrender कर दिया हवाले कर दिया चलिए आगे lay down माने देखिए एक और आर्थ होता है इसका prescribe निर्धारित करना clear इसमें क्या लेमास रखना डाउन मिस नीचे और जैसे ग्यांपल देख लिए यहंसी आर्टी आव इसके पहले वाले देखिए रिभेल्स माने बिद्ध्रोही लेडाउन दा देर आर्मस आन्स आथियार बिद्ध्रोही अपने अथियार को क्या किया तहो तो घिटेल सिलेबस को क्या है निर्धारिट कर दिया प्रिस्क्राइब माने क्या होता है अब देखिए यह बात यह एक लेम इस रखना डाउन पनं नीचे मतलब कि za संस्था ने क्या किया एक सिलेवस बना या उस सिलेवस को बना कर फिर नीचे रख डिये टेवल पर या मतलब की अपने वहां पर रख दिया तो बनाय के बाद ऊपर ठोड़ी रखेगा नीचे रखे रखेगा सबक्रेब सामने हो गया किताब है तो आप उसको अपने से थोड़ा नीचे ही रखते हैं तो जान लगी हो निर्धारित हो गया है समझेग नहीं ले डाउन माने सेक्रिफाइस भी होता देखिए एक और अर्थ होता है इसमें भी वही ट्रिक लगाओ sacrifice मैंने, क्या होता है, बली चढ़ा देना, ठीक है, त्याग करना भी होता है, ठीक ना, तो बली चढ़ा देना बस हो गया, अपना सिर कटवा देना, मतलब बली चढ़ा देना, मात्रभों के लिए, चली आगे, लुक आफ्टर माने क्या होता टेक केर आफ देख भाल करना ध्यान यह देना कि लुक आफ्टर के साथ जो है प्री पोजीशन आफ नहीं लगता है टेक केर के साथ प्री पोजीशन आफ लगता है क्लियर तो लुक आफ्टर लुक माने देखना आफ्टर माने बाद में किसी के बाद में आप देख रहे हो किसी को यानि कि जिसे कोई माह है बच्चे को मतलब किसी काम से जा रहे है पानी लेगने जा रहे है किसी तो किसी सब देखिए बच्चे को तब तक देखे रहो जब मै उसके जाने के Benny the做 mail लेकिन आफटर मैं जब अुसके तक नहीं है तब तक आप देख रहे हो वह कहने मंने समझ अब देख वाल करना व Hispanics अगला है अगला लुक deficit doubt upon look down upon माने क्या होता है घरडा कर ना नंफिर तकत ना विछश्व माने क्या होता है राक dirt इंटरमें पड़े थी ते टुड व्यूटी में आई टिसपाइज लबली चीक्स और यहां पर आत्मिक संदर नहीं लेकर कुछ से क्या करता था डिस्पाइज करता घेडा करता था डिस्पाइज मनें हेट हेट विसका अस्थिना निशा सकते हैं यूपर आप तो किसी से उपर हो पद्या पोजिशन में उपर हो अब दूसरे को down मतलब down देख रहे हो अपने आपको उपर समझके दूसरे को नीची निचा से देख रहे हो यानि आप अससे क्या कर रहे हो घ्रेदा कर रहे हो उसको पायशितों कि उसको निमने दृष्टी से देख रहे हो तो डाउन क्या है क्लियार देख रहे हो मतलब इससे अपने आपको ऊपर अपान ऊपर हो और उसको नीची नगाह से तो चलिए फिर आज की वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें आपने भी सुजाव आप दे सकते हैं ज़र आपको कोई ट्रेजल बर्व याद करने की बेस्ट ट्रिक है तो यू कैन टेल ठीक है देट विल आलसो भी अपलाई इन नेक्स्ट सेशन थैंस फर वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो